तो कैसे हो आप लोग? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे और आप लोगों की पढ़ाई बहुत ही ज़्यादा अच्छी चल रही होगी। देखिए, सबसे पहले आपको बता दें, यदि आप क्लास टेंथ में हैं और अभी तक आप क्लास टेंथ के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं देखें तो आप लोग जाइए, प्लेलिस्ट है और प्लेलिस्ट पर क्लास टेंथ साइंस के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके अपलोड किए गए हैं, ठीक है। यदि आप क्लास ट्वेल्थ में हैं तो भी आप लोग जाइए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देख लीजिए। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि आप निबंध कैसे लिखेंगे, ठीक है, और कौन से निबंध इंपॉर्टेंट हैं, हम इस विषय में भी बात करने वाले हैं, ठीक है। मैं आज आपको इस वीडियो में तीन निबंध के बारे में बताऊंगा, ठीक है, और वो निबंध आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, आपके बोर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। तो क्या करना है, इस वीडियो को पूरा देखना है और वीडियो को लाइक करके चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर देना है, ठीक है। तो देखिए, सबसे पहली बात आती है निबंध, ठीक है। निबंध मतलब किसी के बारे में लिखना होता है, ठीक है, उसके बारे में आप क्या सोच रहे हैं, उसके बारे में आपके पास कितनी जानकारी है, यही होता है निबंध, ठीक है। जैसे आप स्कूल में रहते हैं, है ना, सबसे पहले आपको जब आप छोटे रहे हो तो आपको पता होगा कि आपको गाय पर निबंध लिखाया जाता था, गाय हमारी माता है, है ना, लिखाया जाता था ना। अब देखो, अब आप निबंध लिखना है, अब आप बड़े हो गए हैं, ठीक है, अब आप बड़े हो रहे हैं तो आप बड़े हो गए हैं, आप टेंथ में हैं, है ना, और ट्वेल्थ में हैं तो भी आपको निबंध आएगा, ठीक है। तो देखो, काफ़ी बच्चों की डिमांड थी, बहुत ढेर सारे बच्चों का, अरे सर जी निबंध करवा दीजिए, आप कुछ भी निबंध करवा दीजिए, ठीक है। चलो हम करवाए दे रहे हैं, निबंध भी बता दे रहे हैं कैसे लिखना है। देखो, अगर सबसे पहले हम देख लेते हैं कोरोना वायरस पर हमको निबंध लिखना है, ठीक है, क्या लिखना है, कोरोना वायरस पर, ठीक है। कोरोना वायरस पर अगर हमें निबंध लिखना है, अगर हम छोटे बच्चे हैं तो हम कैसे निबंध लिखेंगे, छोटे बच्चों की तरह लिख डालेंगे इसे, कोरोना वायरस ये होता है, वायरस के कारण बीमारी, सांस लोग, मतलब ऐसे लिख डालेंगे, है ना। तो वो होगा छोटे बच्चों वाला, है ना, कि कोरोना वायरस सांस से होने वाला एक बीमारी है जिसके कारण से ये हो जाता है, लोगों की मौत हो जाती है, ऐसा होता है, बहुत हानिकारक होता है, वायरस होता है, ऐसे होता है, ऐसा करके आप पूरी लाइन में यहाँ करके आप निबंध खत्म, ठीक है। ये हुआ टेंथ स्टैंडर्ड से पीछे वाले बच्चों के लिए, है ना। अब आप आ गए हैं टेंथ और ट्वेल्थ, इलेवन ट्वेल्थ में आ गए हैं, ठीक है। अब यहाँ पर आपको क्या लिखना है, सबसे पहले, सबसे पहले आपको इंट्रोडक्शन लिखना है, ठीक है। इंट्रोडक्शन लिखना है यानी कि इसमें प्रस्तावना लिखना है। क्या लिखना है, प्रस्तावना, ठीक है। इंग्लिश में, जो इंग्लिश में ऐसे होता है उसमें होता है इंट्रोडक्शन, ठीक है, लेकिन जो हिंदी में होता है उसको अपन लोग बोलते हैं प्रस्तावना, ठीक है। क्या बोलते हैं अपन लोग, उसको बोलते हैं प्रस्तावना, ठीक है। तो सबसे पहले हमें क्या लिखना है, सबसे पहले हमें लिखना है प्रस्तावना, ठीक है। हाँ, एक सेकंड ना, देखो सबसे पहले हमने क्या देखा यहाँ पे, कोई दिक्कत, <laughs> मेरे को लग रहा है वायर ज़्यादा हो रही। चलिए ठीक है, सबसे पहले अपन ने लिखा प्रस्तावना। अब प्रस्तावना में क्या लिखना है, कोरोना वायरस के बारे में आप जो निबंध में लिखेंगे उसको शॉर्ट करके, है ना, कम से कम पाँच से दस लाइन, है ना, आपको ये लिख देना है, प्रस्तावना लिखना है। कोरोना वायरस के बारे में बताना है थोड़ा सा शॉर्ट शॉर्ट करके, ठीक है, इसके बारे में बताते रहना है आपको। जब आपका प्रस्तावना पाँच से दस लाइन का कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है, तब उसके बाद आपको आगे बढ़ना है, ठीक है। अब आगे कैसे बढ़ेंगे, आगे कोरोना वायरस से संबंधित कुछ निकालेंगे, कोरोना वायरस से नुकसान, है ना, या फिर निकालेंगे कि कोरोना वायरस कैसे फैलता है। हाँ, ये पॉइंट आपसे बन सकता है। यहाँ पे क्या बन सकता है कि कोरोना वायरस, ठीक है, कोरोना वायरस कैसे फैलता है, ठीक है, बस ये आपको हेडिंग बनाना है। क्या बनाना है, हेडिंग बनाना है। आपने बना लिया, इसी से निकालो कोरोना वायरस से हानि, है ना, कोरोना वायरस से नुकसान। अब आप लोग इसमें लिखोगे कि कोरोना वायरस कैसे फैलता है, तो आप लोग लिखोगे कोरोना वायरस हवा के माध्यम से फैलता है, ड्रॉपलेट इन्फेक्शन डिजीज होता है, ठीक है। सबसे पहले चाइना वगैरह में कहाँ वगैरह जहाँ पे हुआ था, ठीक है। इसके बाद आप लिख, आप लोग लिखेंगे क्या, कोरोना वायरस के नुकसान आप लोगों ने लिख दिया, ठीक है। क्या लिख दिया, कोरोना वायरस के नुकसान लिख दिया। अब आप लोग आगे बढ़ते हैं, ठीक है, आवाज़ तो सुनाई दे रही होगी। आप लोग आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ने आप लोग लिख दिया कि एक हेडिंग और बना दी, कोरोना वायरस के लक्षण, है ना। भैया लक्षण भी बता दो कि कोरोना वायरस के क्या-क्या लक्षण होते हैं, यही तो होता है निबंध, ठीक है। तो आपने लक्षण बताया कि अगर आपको सर्दी है, खांसी है, जुकाम है, आपका नाक बह रहा है, आपको फीवर है, तो क्या है, आप, आपको मतलब कि कोरोना वायरस आपको हो चुका है। अब देखो जब किसी को कोरोना वायरस हो चुका है तो आप उसके बचाव भी बताइए, है ना, क्या बताइए, कोरोना वायरस के बचाव। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना, कोरोना वायरस के बचाव, ठीक है। ये देखो अब आपको बचाव में क्या बताना है कि आप कोरोना वायरस से कैसे बच सकते हैं, उसमें आपके दिमाग में बहुत ढेर सारा चीज होगा, बताइए। आपको पब्लिक प्लेस पर नहीं जाना है, ऑलवेज वियरिंग मास्क, ठीक है, ऑलवेज यूज सैनिटाइजर, आपको मास्क का प्रयोग करना है, ठीक है, सैनिटाइजर का प्रयोग करना है, ठीक है, ये सारी चीजें हो गई। इसके बाद आप लोग आइए कि कोरोना वायरस का ए, चीन का पहला वार, है ना, कोरोना वायरस कहाँ से आया, आप लोग ये हेडिंग बना सकते हैं, है ना, कोरोना वायरस कहाँ से आया, ठीक है, कि कोरोना वायरस सबसे पहले किधर से कोरोना वायरस चल के आया। आप ये मतलब इसमें आप सोचिए कि कोरोना वायरस के बारे में कितनी हेडिंग्स बन सकती हैं, है ना। अगर, अगर इसी के स्थान पर ये कोरोना वायरस की जगह पर अगर पर्यावरण प्रदूषण होता, है ना, क्या होता, पर्यावरण प्रदूषण होता, ठीक है, पर्यावरण प्रदूषण की समस्या एवं समाधान, ठीक है, तो वहां पे आप क्या लिखते, सबसे पहले तो आप प्रस्तावना लिख देते प्रदूषण के बारे में, ठीक है। इसके बाद आप लिखते प्रदूषण कैसे फैलता है, ये भी हेडिंग बन सकती है, ठीक है। फिर आप लिखेंगे प्रदूषण, ए, प्रदूषण के प्रकार, है ना, प्रदूषण के प्रकार, है ना, प्रदूषण से हानि, बस ये आपको हेडिंग बनानी है, ठीक है। और इस हेडिंग में उस टॉपिक के बारे में आपको लिख देना है, ठीक है। अब आपने यहाँ पे लिख दिया कोरोना वायरस कहाँ पे आया, तो आपने लिखा कि चीन में सबसे पहले फैला, ठीक है। ये क्या होगा, 11 मार्च 2020, 2011 को, ठीक है, सॉरी सॉरी 11 मार्च 2020 को वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने इसको ए, सोशली ए, लोगों को बता दिया कि भैया ये कोरोना वायरस है, ठीक है, ये एक भयानक महामारी बीमारी है, ठीक है। इससे आपने बचाव देखा, फिर आप लास्ट में इसका उपसंहार लिख दिया, ठीक है। उपसंहार में जो भी कंक्लूजन निकल रहा है इतने का, ठीक है, आप उपसंहार में लिख देते हैं कि कोरोना वायरस से बचने के लिए आप ये करिए वो करिए, मतलब इन्हीं का एक एक पॉइंट उठा उठा करके सब उपसंहार में डाल दो, ठीक है। कम से कम ऐसे आपका 2 से 3 पेज का तो होना ही चाहिए, बाकी ये बढ़ जाए 6 पेज चला जाए तो बहुत अच्छा, पूरे में पूरे नंबर मिल जाएंगे। क्लियर है। अब देखो इधर क्या हुआ, प्रदूषण के प्रकार, है ना, प्रदूषण के हानि। अब देखो, अब एक, एक पॉइंट और कैसे बना सकते हो प्रदूषण के बारे में, सोचो कौन सा पॉइंट, प्रदूषण के, ए, प्रदूषण के प्रकार हो गया, प्रदूषण से हानि हो गया। प्रदूषण के प्रकार में आपने लिख दिया जल प्रदूषण, वायु प्रदूषण, ए, और मृदा प्रदूषण, रेडियोधर्मी प्रदूषण, ठीक है, बहुत ढेर सारे प्रदूषण है, आप उनके बारे में लिख दीजिए थोड़ा थोड़ा, बहुत लाइन हो जाएगी। मतलब कितना लिखना है आपको, आपकी सारी चीज़ें दिमाग में है, ठीक है, ये सारी चीज़ें। और ये दोनों निबंध तो बहुत ही महत्वपूर्ण, अभी एक और बता रहा हूँ, है ना। तो आपने क्या लिखा, आपने लिख दिया यहाँ पे प्रदूषण, प्रदूषण का अर्थ आपने लिख दिया कि इसका अर्थ क्या होता है भैया, है ना। फिर इसके बाद आपने क्या लिख दिया, फिर आपने लिख दिया प्रदूषण से हानियां भी होती है, बिल्कुल आपको क्लियर है। अब ये बताइए प्रदूषण से समस्या भी तो होती है लोगों को, बताइए, है ना। तो आपने लिख दिया कि भैया प्रदूषण से समस्या, ठीक है, आखिरकार क्या समस्या होती है लोगों को प्रदूषण से, आपने ये लिख दिया, है ना। प्रदूषण से किस प्रकार की समस्या होती है। और जब प्रदूषण से समस्या होती है तो आप उसका समाधान भी बताइए, है ना। तो आपकी क्या हेडिंग बन गई, प्रदूषण से समाधान, है ना। आप सभी को एक में करके लिख दीजिए, जल प्रदूषण, वायु प्रदूषण, सबका एक में घुसा दीजिए। ऐसे प्रदूषण के प्रकार में आप अलग-अलग प्रदूषण लिखिए सबके बारे में, है ना, बहुत अच्छा इंप्रेशन पड़ेगा। आपको सबके बारे में पता है, जल प्रदूषण किन कारणों, कारणों से होता है, वायु प्रदूषण किन कारणों से होता है, रेडियोधर्मी प्रदूषण किन कारणों से होता है, है ना, सब कुछ, ध्वनि प्रदूषण किन कारणों से होता है, ठीक है। जब आप इसका सम-, ए, प्रदूषण की समस्या लिख दिए, अब इसमें उपसंहार डाल के इसको खत्म कर दीजिए, ठीक, कितने से, 2 से 3 पेज के अंदर। आगे चला जाए 6 पेज तक तो बहुत ही अच्छी बात है। बताइए, बिल्कुल सिंपल है कि नहीं ऐसे लिखना? ऐसे लिखना कोई बहुत बड़ी बात है? बताइए। सबसे पहले आप समझ लीजिए कि आपको प्रस्तावना से शुरू करना है और उपसंहार में खत्म करना है। उसके बीच में कम से कम 3 से 4 हेडिंग आपको बनानी है, ठीक है। उसके बीच में आपको क्या करना है कि कम से कम 3 से 4 हेडिंग आपको बनानी है, प्रस्तावना से स्टार्ट करना है, उपसंहार में खत्म करना है, 3 से 4 हेडिंग आपको बना देनी है। क्लियर है? अब, अब देखिए आपने देख लिया, मैंने बस बोला था ना कि आपको बताऊंगा कि कौन से 3 इंपॉर्टेंट है। पहला तो हो गया कोरोना वायरस, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट, ठीक है। दूसरा हो गया आपका पर्यावरण एवं प्रदूषण, ठीक है। पर्यावरण प्रदूषण के बाद तीसरा हो गया भारत में बेरोजगारी की समस्या, ठीक है, भारत में बेरोजगारी की समस्या। आप इन तीनों को याद कर लो, ठीक है। याद नहीं, बस एक बार इनका पढ़ लो, बस हो गया, वहां तुम जाकर के लिख दोगे। भारत में बेरोजगारी की समस्या प्रस्तावना, भारत में बेरोजगारी क्यों है, ठीक है, सेकंड हेडिंग, भारत में बेरोजगारी के निवारण, भारत में बेरोजगारी के उपाय, उपाय, ठीक है, भारत में बेरोजगारी से होने वाली समस्या, ठीक है। फिर आ जाओ कोई हेडिंग बताओ, भारत में बेरोजगारी का समाधान, ठीक है, भारत में बेरोजगारी का समाधान, है ना। फिर उपसंहार, 5 हेडिंग हो गई, 6 हेडिंग, ठीक है, आपने उसके बारे में लिख दिया खूब, जितना आप पेन घसीट के लिखते जाओगे उतना आपको नंबर मिलते जाएंगे। यही है आपका, आप समझ लो, समझ लो, बिल्कुल एक बात क्लियर करके बता रहा हूं कि यदि आपसे निबंध के बारे में पूछे तो पहली हेडिंग आपकी प्रस्तावना होना चाहिए और दूसरी हेडिंग आपकी उपसंहार पे खत्म होना चाहिए, ठीक है। अब फिर बीच में आप लोग क्या लिखते जाओ, लेकिन ये प्रस्तावना और ये उपसंहार, इंट्रोडक्शन और कंक्लूजन बिल्कुल मस्त होने चाहिए, ठीक है। वन सेकेंड ना, तो ये चीजें आपको क्या करना है, ये चीजें आपको इंप्लीमेंट करना है और इन सभी चीजों के, इन सभी चीजों को जब आप अच्छे तरीके से पढ़ोगे, वो करोगे, कॉल आ रहा था, ठीक है, तो आप लोग बहुत ढेर सारा कॉल भी करते हो, मेरे को पता है ना, इंस्टाग्राम से आप लोग नंबर लेकर के बहुत कॉल करते हो, परेशान कर देते हो। मैंने मना किया था ना 7 बजे के बाद आप लोग कॉल किया करें, ठीक है। तो आप लोग अब यहीं पर हो गए निबंध, तो आज का फाइनली वीडियो यहीं पर खत्म होता है। और इसमें से आपको अगर कोई भी टॉपिक पर निबंध का वीडियो चाहिए तो आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिए, हम आपको उस टॉपिक पर वीडियो प्रोवाइड करवा देंगे, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए। Wish you all the best, thank you.